ऐसे ही एजुकेशनल वीडियो को पाने के लिए मेरे चैनल को Subscribe करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। Okay now let's start.
नमस्कार दोस्तों, welcome you all. आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है E study with Anil sir. Friends, आज का जो विषय है वो है हिंदी। आज हम लोग इस लेक्चर में हिंदी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, बता दूं आपका कोई सा भी एग्जाम हो, चाहे आपका TET हो, super TET हो, ctet हो, pgt का हो, tgt का हो, अगर आपका हिंदी सब्जेक्ट है तो जो क्वेश्चन मैं बताने जा रहा हूँ ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। So friends, without any late let's start the video. चलते हैं पहले क्वेश्चन पे। तो देखिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर है, आपसे पूछ रहा है कि पाली भाषा का संबंध है। आपको यहाँ बताना है कि पाली भाषा का संबंध किस धर्म से है। तो आपके ऑप्शन यहाँ पर है, पहला आपका यहाँ पर है हिंदू धर्म, दूसरा आपका यहाँ पर है बौद्ध धर्म, तीसरा आपका यहाँ पर है जैन धर्म और चौथा आपका यहाँ पर है इस्लाम धर्म। तो आपको यहाँ बताना है कि पाली भाषा का संबंध किस धर्म से है। काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स बता दूं आपका जो राइट ऑप्शन यहाँ पर है, राइट आंसर आपका यहाँ पर है वो है फर्स्ट का बी, यानी बौद्ध धर्म से। तो फ्रेंड्स पाली भाषा का संबंध बौद्ध धर्म से है। चलिए को डिस्कस करते हैं पाली भाषा के बारे में। देखिए फ्रेंड्स, पाली भाषा दीर्घकाल तक राज्य भाषा के रूप में भी गौरवान्वित रही है। भगवान बुद्ध ने पाली भाषा में ही उपदेश दिए हैं। अशोक के समय में इसकी बहुत उन्नति हुई है। अशोक के समय सभी लेख पाली भाषा में ही लिखे गए थे। यह कई देशों जैसे श्रीलंका, बर्मा आदि देशों की धर्म भाषा के रूप में भी सम्मानित हुई। देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि पाली भाषा में ही त्रिपिटक ग्रंथों की रचना हुई है। तो त्रिपिटक जो आपके हैं वो उनकी संख्या तीन है। तो कौन-कौन से आपके हैं? देखिए, पहला आपका यहाँ पर है सूत्र पिटक, दूसरा आपका है विनय पिटक और तीसरा आपका है अभिधम्म पिटक। तो आपको साथ में ये भी ध्यान रखना है कि जो आपके त्रिपिटकों की संख्या वो तीन है। कौन-कौन सी है? सूत्र पिटक, विनय पिटक और आपका अभिधम्म पिटक। तो फर्स्ट का जो बी है एकदम सही यहाँ पर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, आपको बताना है कि राजा निर्वंशिया कहानी के लेखक कौन है। राजा निर्वंशिया कहानी के लेखक कौन है आपको बताना है। आपके ऑप्शन यहाँ पर है, पहला आपका यहाँ पर है कमलेश्वर, दूसरा है निर्मल वर्मा, तीसरा आपका यहाँ पर है मोहन राकेश और चौथा है मृणाल पांडे। आपको यहाँ पर राइट ऑप्शन को चूज करना है। ए सही है, बी सही है, सी सही है या फिर डी वाला सही है। और I hope कि अब तक आपने राइट ऑप्शन को गेस कर लिया होगा। तो बता दूं जो आपका सेकंड का ए है यानी कमलेश्वर यहाँ पर एकदम सही है। तो राजा निर्वंशिया कहानी के लेखक कमलेश्वर जी हैं। तो सेकंड का A is the right one.
चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, चंपू का तात्पर्य क्या है? आपको बताना है कि चंपू का तात्पर्य क्या है। तो आपके ऑप्शन यहाँ पर है, पहला आपका यहाँ पर है जिससे नाव चलाई जाती है, दूसरा आपका यहाँ पर है चंपा का फूल, तीसरा है गद्य पद मिश्रित करना और चौथा है सिर में चंपी करना। तो आपको बताना है भाई राइट ऑप्शन क्या है। ए वाला सही है, बी सही है, सी सही है या फिर डी सही है। और I hope कि अब तक आपने राइट ऑप्शन को मन में गेस कर लिया होगा। तो फ्रेंड्स बता दूं आपका जो राइट ऑप्शन यहाँ पर वो है थर्ड का सी, यानी गद्य पद्य मिश्रित करना। देखिए फ्रेंड्स, चंपू श्रव्य काव्य का एक भेद है, अर्थात गद्य पद्य के मिश्रित काव्य को चंपू कहते हैं। तो इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि combination of poetry and prose is known as Champu. या फिर इसको हम किसी और भाषा में कह सकते हैं, यदि गद्य व पद्य दोनों विधा का प्रयोग एक साथ हो तो उसे हम लोग चंपू काव्य या चंपू शैली कहते हैं। तो इन शॉर्ट फ्रेंड आपको ये जाना है यहाँ पर कि हम लोग यहाँ पे गद्य और पद्य को एक साथ में यूज़ करते हैं और आपका बनता है चंपू। I hope कि ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो थर्ड का C is the right one. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, आपको बताना है कि जिस नायिका का पति परदेश चला गया हो उसे कहेंगे। जिस नायिका का पति परदेश चला गया हो उसे कहेंगे आगत पतिका, प्रोषित पतिका, वियोगिनी या फिर इनमें से कोई नहीं। आपको यहाँ पे राइट ऑप्शन को चूज करना है। आगत पतिका सही है, प्रोषित पतिका सही है, वियोगिनी सही है या फिर इनमें से कोई नहीं। और I hope कि अब तक आपने ऑप्शन को सोच लिया होगा। तो आपको बता दूं आपका जो यहाँ पर फोर्थ का बी है यानी प्रोषित पतिका, ये आपका एकदम सही है। तो फोर्थ का B is the right one. देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा है आगत पतिका। देखिए इसका मतलब भी आपको आना चाहिए कि क्योंकि आपके एग्जाम में तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि आगत पतिका का मतलब क्या हुआ। तो वह नायिका जिसका पति परदेश से लौट आया हो उसे हम लोग बोलेंगे आगत पतिका। आगत पतिका का मतलब वह नायिका जिसका पति परदेश से वापस लौट आया हो। और तीसरा आपका यहाँ पर है वियोगिनी। इसका मतलब होता है वह स्त्री या नायिका जिसका पति या नायक पास में ना हो और वह उसके ना रहने से दुखी हो, तो ये आपका होता है वियोगिनी, मतलब किसी के वियोग में वो दुखी हो, उसे हम लोग वियोगिनी कहेंगे। तो आपका राइट ऑप्शन यहाँ पर है वो है फोर्थ का बी यानी प्रोषित पतिका। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपके सामने है, आपको बताना है कि कैदी और कोकिला कविता के रचयिता कौन है। तो आपके ऑप्शन यहाँ पर हैं, पहला है सुभद्रा कुमारी चौहान, दूसरा है माखन लाल चतुर्वेदी, तीसरा है बाल कृष्ण शर्मा नवीन और चौथा है दिनकर। तो आपको बताना है यहाँ पे कि राइट ऑप्शन क्या है, ए वाला सही है, बी सही है, सी सही है या फिर डी सही है। क्वेश्चन यहाँ पर है कैदी और कोकिला कविता के रचयिता कौन है।
तो आई होप कि अब तक आपने इस क्वेश्चन के ऑप्शन को मन में सोच लिया होगा। तो बता दूं आपका जो फिफ्थ का बी है यानी माखनलाल चतुर्वेदी यहाँ पर एकदम सही है। कैदी और कोकिला के रचयिता हैं माखनलाल चतुर्वेदी। फ्रेंड्स, साथ में बात करें इनकी अन्य प्रमुख रचनाएं की, तो इनकी रचनाएं कौन-कौन सी हैं जो फेमस हैं वो है हिम किरीटनी, हिम तरंगिणी, युग चरण, पुष्प की अभिलाषा और साहित्य के देवता। और बहुत सारी इनकी रचनाएं जो फेमस हैं, लेकिन इनसे कुछ हैं जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो कौन-कौन सी हैं? हिम किरीटनी, हिम तरंगिणी, युग चरण, पुष्प की अभिलाषा और साहित्य के देवता। तो यहाँ पे आपका जो राइट ऑप्शन है वो है फिफ्थ का बी यानी माखनलाल चतुर्वेदी। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपके सामने है, आपको बताना है यहाँ पर कि मृगावती के रचयिता निम्नलिखित में से कौन है। आपके ऑप्शन यहाँ पर है, पहला आपका यहाँ पर है मुल्ला दाऊद, दूसरा है जायसी, तीसरा है कुतुबन, चौथा है मंझन। तो आपको यहाँ बताना है कि मृगावती के रचयिता कौन है। ऑप्शन आपके यहाँ पर हैं मुल्ला दाऊद, जायसी, कुतुबन और मंझन। तो आपको बता दूं यहाँ पर राइट ऑप्शन जो है वो है सिक्स्थ का सी यानी कुतुबन। तो मृगावती के रचयिता हैं कुतुबन। सिक्स्थ का C is the right one. Now move on the next question. तो अगला आपका जो क्वेश्चन है वो है, आपको बताना है यहाँ पर कि आत्मनेपद के लेखक हैं। आत्मनेपद के लेखक कौन हैं? आपके ऑप्शन यहाँ पर है शमशेर बहादुर सिंह, दूसरा है कुंवर नारायण, तीसरा है अज्ञेय और चौथा है धर्मवीर भारती। तो आपको बताना है पर कि आत्मनेपद के लेखक कौन है। शमशेर बहादुर सिंह सही होगा, कुंवर नारायण, अज्ञेय या फिर धर्मवीर भारती। तो I hope कि अब तक आपने ऑप्शन को गेस कर लिया होगा। तो आपका जो सेवेंथ का सी है यानी अज्ञेय यहाँ पर एकदम सही है। तो आत्मनेपद के लेखक हैं अज्ञेय जी। देखिए फ्रेंड्स, एक बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि अज्ञेय जी का पूरा नाम क्या है। तो आपको बता दूं उनका पूरा नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। तो आपको साथ में इनका पूरा नाम भी पता होना चाहिए कि इनका पूरा नाम क्या है, अज्ञेय जी का पूरा नाम क्या है। फिर से एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। तो सेवेंथ का C is the right one. चलते हैं अगले प्रश्न पे। तो अगला प्रश्न यहाँ पर है, आपको बताना है कि काठ का सपना के लेखक कौन है। आपको बताना है कि काठ का सपना के लेखक कौन है। तो आपके ऑप्शन यहाँ पर है, पहला आपका यहाँ पर है हरिशंकर परसाई, दूसरा है अमरकांत, तीसरा है कमलेश्वर, चौथा है मुक्तिबोध। तो आपको बताना है कि काठ का सपना के लेखक कौन है। ए सही है, बी सही है, सी सही है या फिर डी सही है।
और आई होप कि अब तक आपने ऑप्शन को गेस कर लिया होगा। तो बता दूं आपका जो एर्थ का डी है यानी मुक्तिबोध एकदम यहाँ पर सही है। काठ का सपना के लेखक हैं मुक्तिबोध। देखिए फ्रेंड्स, मुक्तिबोध जी का भी पूरा नाम आपको शायद ना पता हो तो बता दूं इनका पूरा नाम है गजानन माधव। तो इनका पूरा नाम है गजानन माधव मुक्तिबोध। तो काठ का सपना के लेखक हैं मुक्तिबोध जी और इनका पूरा नाम है गजानन माधव मुक्तिबोध। चलते हैं अगले प्रश्न पे। तो अगला प्रश्न यहाँ पर है, आपको बताना है यहाँ पर कि रामदास कविता किसने लिखी है। रामदास कविता किसने लिखी है? आपके ऑप्शन यहाँ पर है, पहला यहाँ पर है कुंवर नारायण, दूसरा है केदारनाथ, तीसरा है रघुवीर सहाय और चौथा है विजयदेव नारायण शाही। तो आपको यहाँ पे राइट ऑप्शन को चूज करना है, सही विकल्प का चयन करना है। तो आपको बता दूं आपका जो राइट ऑप्शन यहाँ पर वो है नाइन्थ का सी यानी रघुवीर सहाय। तो रघुवीर सहाय यहाँ पर एकदम सही है, नाइन्थ का सी एकदम यहाँ पर सही है। तो रामदास कविता रघुवीर सहाय जी के द्वारा लिखी गई है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, आपको बताना है कि भावविलास किसकी रचना है। आपके ऑप्शन यहाँ पर है घनानंद, दूसरा है बिहारी, तीसरा है देव, चौथा है पद्माकर। आपको बताना है कि भावविलास किसकी रचना है। ए सही है, बी सही है, सी सही है या फिर डी सही है। तो फ्रेंड्स अगर आप ए सोच रहे हैं तो यहाँ पे एकदम रॉन्ग हो जाएगा, बी सोच रहे हैं तो भी आपका रॉन्ग हो जाएगा और डी सोच रहे हैं तो भी यहाँ पे रॉन्ग हो जाएगा। अगर आप सोच रहे हैं सी तो आपका ऑप्शन यहाँ पर एकदम सही है। देखिए फ्रेंड्स बता दूं आपको कि जो देव जी यहाँ पर हैं ये इनका अधूरा नाम है, इनका पूरा नाम है देवदत्ता। जी हाँ फ्रेंड्स, इनका पूरा नाम है देवदत्ता। और आपको बता दूं इनके बारे में कि जो देवदत्ता जी हैं ये रीतिकालीन कवि थे। ये इटावा के रहने वाले सनाढ्य ब्राह्मण एवं मुगलकालीन कवि थे। तो टेंथ का जो सी है देव एकदम सही है और इनका पूरा नाम है देवदत्ता। और साथ में आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि ये रीतिकालीन कवि थे। तो टेंथ का C is the right one. चलते हैं अगले वाले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, आपको बताना है कि तुगलक किस भाषा में अनुदित है। आपके ऑप्शन यहाँ पर है, पहला आपका यहाँ पर है मराठी, दूसरा है कन्नड़, तीसरा है तमिल, चौथा है बंगला। तो आपको बताना है कि तुगलक किस भाषा में अनुदित है। तो बता दूं आपका जो राइट ऑप्शन है पर वो है इलेवेंथ का बी यानी कन्नड़। तो इलेवेंथ का B is the right one. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर है, आपको बताना है कि कालिदास की रचना रघुवंशम है। आपको बताना है कि कालिदास की रचना रघुवंशम है। तो क्या है कि प्रबंध काव्य है, क्या मुक्तक काव्य है, क्या महाकाव्य है या फिर क्या गीति काव्य है। तो आपको बताना है कि कालिदास की रचना रघुवंशम है। आपके सामने ऑप्शन है, इनको पढ़िए और सोचिए कि राइट ऑप्शन यहाँ पर क्या होगा।
I hope कि अब तक आपने सोच लिया होगा, क्योंकि काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है, क्योंकि ये क्वेश्चन देखिए एग्जाम में कई बार पूछा गया है या फिर हम लोग उसको पढ़ते रहते हैं। तो I hope कि ये ऑप्शन आपको पता रहा होगा, इसका राइट ऑप्शन आपको मालूम रहा होगा। तो बता दूं आपका जो ट्वेल्थ का जो सी है महाकाव्य यहाँ पर एकदम सही है। तो जो रघुवंशम है ये कि महाकाव्य है। देखिए बात करें इनके प्रमुख रचनाएं की, तो जैसा जानते हैं कि जो अभिज्ञान शाकुंतलम है और मालविकाग्निमित्रम, ये इनके प्रमुख नाटक हैं। कौन कौन से? अभिज्ञान शाकुंतलम और मालविकाग्निमित्रम। अगर बात करें महाकाव्य की तो वो है रघुवंशम और कुमार संभवम। बात करें इनकी खंडकाव्य की तो वो है मेघदूतम व ऋतुसंहार। और जैसा कि आप जानते हैं कि विक्रमादित्य के दरबार के ये नौ रत्नों में एक थे। शुरुआत में बहुत ही मूर्ख थे, जब बाद में इनकी बुद्धि आती है, इनको ज्ञान प्राप्त होता है, तो इन्होंने काफ़ी महाकाव्य, खंडकाव्य और नाटक की रचना की। और फ्रेंड्स बता दूं कि जो मैं आपको बता रहा हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम में इनसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इससे बाहर कभी नहीं आता है। तो साथ में आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन ये रखनी है कि अगर आपसे एग्जाम में पूछ ले कि ये किसके दरबार में नौ रत्नों में से एक थे, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा विक्रमादित्य। तो साथ में आपको ये भी मालूम होना चाहिए। बाकी आपका जो ट्वेल्थ का सी है एकदम यहाँ पर सही है, रघुवंशम एक महाकाव्य है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, जिसे बांटा ना जा सके उसे क्या कहेंगे? जिसे बांटा ना जा सके उसे क्या कहेंगे? तो आपके ऑप्शन आपके सामने हैं, मैं इसको पढ़ देता हूँ एक बार। तो पहला आपका ऑप्शन यहाँ पर है अखंडित, दूसरा है अविभाज्य, तीसरा है आवंटित, चौथा है अकूत। तो आपको बताना है यहाँ पर कि जिसे बांटा ना जा सके का राइट ऑप्शन क्या होगा। और I hope कि अब तक आपने सोच लिया होगा। तो आपको बता दो जो आपका तेरह का बी है यानी अविभाज्य एकदम यहाँ पर सही है। जिसे बांटा ना जा सके वो आपका अविभाज्य होगा, उसको हम लोग भाज्य नहीं कर सकते हैं, मतलब उसे हम लोग बांट नहीं सकते हैं। देखिए पहला आपका यहाँ पर है अखंडित, हमें ये भी मालूम होना चाहिए कि इसका मतलब क्या होता है। तो देखिए अखंडित का मतलब होता है अटूट, जिसे हम लोग तोड़ ना सके या जिसको तोड़ा ना जा सके, वो होता है अटूट, आपका होता है अखंडित। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है आवंटित। देखिए आवंटित का मतलब होता है जो बांटा गया हो या जिसका आवंटन किया गया हो, मतलब जिससे बांटा गया हो वो आपका आवंटित होगा। जैसा कि आप जानते हैं कि कई बार आपको सुनने मिलता है कि स्वेटर का आवंटन किया गया या फिर जूतों का आवंटन किया गया है या फिर अनाज का आवंटन किया गया, मतलब वहाँ पे जो चीज़ बांटा गया हो उसको हम लोग आवंटित बोलते हैं। आपका अंतिम यहाँ पर है अकूत। देखिए अकूत का मतलब होता है बेहिसाब, यानी जिसका कोई हिसाब ना हो। तो अकूत का मतलब होगा बेहिसाब, जिसका कोई हिसाब ना हो। तो जो आपका तेरह का बी है अविभाज्य एकदम सही यहाँ पर है, बाकी सारे ऑप्शन आपके रॉन्ग हैं। और उन ऑप्शन के मतलब ही मैंने आपको समझा दिया है, क्योंकि इनसे अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आपको कोई समस्या ना हो, कोई प्रॉब्लम ना हो। तो तेरह का B is the right one.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, आपको बताना है इसमें कि जिजीविषा शब्द का अर्थ क्या है। आपको यहाँ पे बताना है जिजीविषा शब्द का अर्थ क्या है। आपके ऑप्शन यहाँ पर है, पहला आपका यहाँ पर है जागने की इच्छा, दूसरा है जाने की इच्छा, तीसरा है मृत्यु की कामना और चौथा है जीने की इच्छा। तो आपको यहाँ पे बताना है कि जिजीविषा शब्द का मतलब क्या है। तो क्या ए सही है, बी सही है, सी सही है या फिर डी सही है। और I hope कि अब तक आपने सही वाले ऑप्शन को गेस कर लिया होगा। तो आपको बता दूं जो आपका चौदह का डी है यानी जीने की इच्छा एकदम यहाँ पर सही है। तो चौदह का D is the right one. देखिए फ्रेंड्स, अगर आपसे पूछता एग्जाम में कि मृत्यु की कामना या फिर मृत्यु की इच्छा वाले शब्द को क्या बोलते हैं, तो आपका हो जाता मुमूर्षा, आपका हो जाता मुमूर्षा। तो जो चौदह का डी है यहाँ पे उसका हो जाएगा जिजीविषा और मुमूर्षा हो जाएगा मृत्यु की कामना का। तो चौदह का D is the right one, चौदह का डी यहाँ पे एकदम सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, देखिए फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको एक बात बता दूं कि एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, लेकिन हम लोग पढ़ के जाते नहीं हैं, तो हम लोग क्वेश्चन को रॉन्ग करके चले आते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको इसमें कुछ इंपॉर्टेंट लग रहा है तो अपनी कॉपी बनाइए और उसमें जो भी आपको प्रॉब्लम है, जो भी आपको लग रहा है इसमें इसको नोट डाउन करना चाहिए, उसको अपनी कॉपी पे लिखते रहिए। देखिए फ्रेंड्स होता क्या है कि कितना भी आप याद कर लें आपको याद नहीं रहेगा, एग्जाम के लास्ट टाइम आप भूल जाएंगे। लेकिन अगर आपके नोट्स में वो चीज़ लिखी हुई है तो आप देखेंगे वो चीज़ आपको तुरंत वहाँ पे याद आ जाएगी। सो फ्रेंड्स कुछ भी करिए, कभी भी पढ़िए, जितना पढ़िए आप लोग उसका नोट्स बनाते रहिए और लास्ट में आपके नोट्स ही काम आते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो क्वेश्चन है कि कबीर को वाणी का डिक्टेटर किसने कहा है? कबीर जी को वाणी का डिक्टेटर किसने कहा है? तो आपके विकल्प हैं, पहला आपका यहाँ पर है पीताम्बर बड़थवाल, दूसरा है हरिऔध, तीसरा है हजारी प्रसाद द्विवेदी और चौथा है श्याम सुंदर दास। तो आपको बताना है कि राइट ऑप्शन यहाँ पर क्या है, ए सही है, बी सही है, सी सही है या फिर डी सही है। और I hope कि अब तक आपने सही ऑप्शन को गेस कर लिया होगा। तो आपको बता दूं कि जो आपका पंद्रह का राइट ऑप्शन है वो है हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो पंद्रह का जो सी है एकदम सही यहाँ पर है। वाणी का डिक्टेटर कबीर जी को हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा है। तो पंद्रह का C is the right one. चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, दंपति शब्द का अर्थ है। आपके ऑप्शन है प्रेमी प्रेमिका, माँ बाप, पति पत्नी या फिर पिता पुत्र। काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है और I hope कि अब तक आपने इसको सोच लिया होगा, आपने राइट ऑप्शन को मन में सोच लिया होगा। तो बता दूं कि आपका जो सोलह का सी है यानी पति पत्नी एकदम सही है, बाकी सारे आपके ऑप्शन रॉन्ग हैं। तो सोलह का सी पति पत्नी एकदम करेक्ट यहाँ पर है। चलते हैं अगले प्रश्न पे।
आप बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। क्वेश्चन पढ़ता हूं, सुनिए उसको। आलोचना शब्द का सही अर्थ है, आपको बताना कि आलोचना शब्द का सही अर्थ क्या होगा। तो आपके ऑप्शन यहाँ पर हैं, पहला आपका यहाँ पर है बुराई करना, दूसरा है गुण दोषों का सम्यक विवेचक, तीसरा आपका यहाँ पर है देखना, और चौथा आपका यहाँ पर है समझदारी ना होना। तो ऑप्शन फिर से पढ़ता हूँ, आप सुन लीजिएगा। पहला आपका है बुराई करना, दूसरा है गुण दोषों का सम्यक विवेचन, तीसरा आपका यहाँ पर है देखना, और चौथा है समझदारी ना होना। बताइए राइट ऑप्शन क्या होगा। और I hope कि अब तक आपने सही विकल्प को सोच लिया होगा। तो आपका जो सत्रह का बी है, यानी गुण दोषों का सम्यक विवेचन, आपका एकदम यहाँ पर सही है। आलोचना का एग्जैक्टली मतलब यही होगा। सत्रह का B is the right one. चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर है, आपको बताना है कि निरापद शब्द का अर्थ क्या होगा। आपको बताना है कि निरापद शब्द का अर्थ क्या होगा। आपके विकल्प इस प्रकार है, पहला आपका यहाँ पर है असुरक्षित, दूसरा आपका है सुरक्षित, तीसरा आपका यहाँ पर है आपदाओं से घिरा हुआ, और चौथा है बिना पैरों के। तो आपको बताना है कि निरापद शब्द का मतलब क्या होगा। ए सही है, बी सही है, सी सही है, या फिर डी वाला सही है। तो बता दो आपका जो 18 का बी है यानी सुरक्षित, यहाँ पे एकदम सही है। तो निरापद शब्द का अर्थ होगा सुरक्षित। तो 18 का जो बी है वो एकदम यहाँ पर सही है। देखिए फ्रेंड, सुरक्षित या फिर जहाँ कोई विपत्ति की आशंका ना हो, जहाँ कोई डर या खतरा ना हो, तो इसके ऑप्शन कई हो सकते हैं, बट यहाँ पे लिखा सुरक्षित, तो आपका यहाँ पे 18 का बी एकदम यहाँ पर सही होगा। चलते हैं अगले प्रश्न पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, आपको बताना है कि गुनाहों का देवता के लेखक कौन है। गुनाहों का देवता के लेखक कौन है? आपके ऑप्शन है शमशेर बहादुर, दूसरा है अमरकांत, तीसरा है शेखर, चौथा है धर्मवीर भारती। आपको यहाँ पे बताना है कि गुनाहों का देवता के लेखक कौन है। फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप स्टार्ट टिक कर सकते हैं क्योंकि एग्जाम में कई बार पूछा गया है और I hope कि आपके आने वाले एग्जाम में भी क्वेश्चन को पूछा जा सकता है। गुनाहों का देवता के लेखक, तो क्या ए सही है, बी सही है, सी सही है या फिर डी सही है? तो आपको बता दूं कि जो आपका राइट ऑप्शन यहाँ पर वो है 19 का डी, यानी धर्मवीर भारती। तो 19 का जो आपका डी है एकदम यहाँ पर सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, आपको बताना है कि प्रसाद अपने किस काव्य को पूरा नहीं कर पाए थे। प्रसाद अपने किस काव्य को पूरा नहीं कर पाए थे? आपके ऑप्शन यहाँ पर है, पहला आपका यहाँ पर है कंकाल, दूसरा है तितली, चौथा है इरावती और चौथा यहाँ पर है संध्या। तो ए आपका यहाँ पर है कंकाल, बी है तितली, सी है इरावती और डी है संध्या। तो आपको बताना है कि प्रसाद जी अपने किस काव्य को पूरा नहीं कर पाए थे।
आई होप कि अब तक आपने सही ऑप्शन को मन में सोच लिया होगा। तो देखिए ट्वेंटी का जो सी है इरावती, यहाँ पर एकदम सही है। ट्वेंटी का C is the right one. देखिए प्रसाद जी यानी जयशंकर प्रसाद का अपूर्ण उपन्यास इरावती है, जिसका प्रकाशन उनके मृत्यु के बाद 1940 ईस्वी में किया गया। और साथ में बात करें इनकी प्रमुख रचनाएं की तो वह है चित्रधारा, कामायनी, आंसू, लहर, झरना, अजात शत्रु, आकाशदीप, तितली, कंकाल आदि। तो फ्रेंड ट्वेंटी का जो सी है इरावती एकदम यहाँ पर सही है। प्रसाद जी अपने इरावती काव्य को पूरा नहीं कर पाए थे, तो ट्वेंटी का जो सी है एकदम यहाँ पर सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, आपको बताना कि अजात शत्रु के रचनाकार हैं। देखिए फ्रेंड्स अभी मैंने आपको बताया है कि इसका जो बी ऑप्शन है एकदम यहाँ पर सही है। अभी इससे पहले वाले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया है कि अजात शत्रु के रचनाकार जयशंकर प्रसाद जी हैं। तो 21 का जो बी है एकदम यहाँ पर सही है, आपको और ऑप्शन पे जाना ही नहीं है। तो 21 का जो बी है एकदम आपका यहाँ पर करेक्ट है, सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, आपको बताना कि कलम का सिपाही नामक रचना किसकी जीवनी है। आपके ऑप्शन यहाँ पर है, पहला आपका यहाँ पर है शरद चंद्र जी की, दूसरा है प्रेमचंद, तीसरा है अमृत राय, चौथा है निराला। अब बताना आपको यहाँ पर राइट ऑप्शन क्या होगा, कलम का सिपाही नामक रचना किसकी जीवनी है। तो बता दूं आपका जो राइट ऑप्शन यहाँ पर है वो है 22 का बी, यानी प्रेमचंद की। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लोग गलती क्या करते हैं, कई बार क्या होता है कि आपसे पूछा जाता है एग्जाम में कि प्रेमचंद होगा या फिर प्रेमचंद्र होगा, तो बहुत लोग क्या करते हैं कि प्रेमचंद्र करके चले आते हैं। लेकिन आपको बता दूं कि आपको जो प्रेमचंद है ये एकदम सही लिखने का तरीका है, प्रेमचंद्र नहीं है, प्रेमचंद होता है। ठीक है, तो 22 का जो बी है प्रेमचंद एकदम यहाँ पर सही है। देखिए अगर बात करें यहाँ पे इनकी प्रमुख रचनाएं की, तो देखिए उसमें कौन कौन से आती हैं। देखिए पहला आपका निर्मला हो गया, दूसरा आपका गबन है, तीसरा रंगभूमि, कर्मभूमि, गोदान, सेवा सदन और मानसरोवर, ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। तो आपको साथ में ये भी याद होना चाहिए कि प्रेमचंद जी की प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी हैं। एक बार फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। देखिए पहला आपका है निर्मला, दूसरा है गबन, तीसरा है रंगभूमि, चौथा है कर्मभूमि, पांचवा है गोदान, छठा है सेवा सदन और सातवां है मानसरोवर। ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। तो 22 का बी एकदम यहाँ पर सही है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, आपको बताना है कि आनंद मठ रचना के लेखक हैं। आपको बताना है कि आनंद मठ की रचना किसने की है। तो आपके ऑप्शन यहाँ पर है, पहला आपका यहाँ पर है रविंद्रनाथ टैगोर, दूसरा है शरद चंद्र चटर्जी, तीसरा है बंकिम चंद्र चटर्जी और चौथा है ताराचंद चटर्जी। आपको यहाँ पे सही ऑप्शन को चूज करना है दिए हुए ऑप्शन में से। बताइए पर राइट ऑप्शन क्या होगा। आनंद मठ रचना के लेखक कौन है?
तो आपको बता दूं आपका जो सही ऑप्शन यहाँ पर है वो है 23 का सी, यानी बंकिम चंद्र चटर्जी। यहाँ पे एकदम ये आपका सही है। देखिए आनंद मठ बंगला भाषा का एक उपन्यास है और भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम इसी उपन्यास से लिया गया है। देखिए फ्रेंड्स कितना इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है कि जो आपका वंदे मातरम है वो आपका आनंद मठ उपन्यास से लिया गया है। तो आपको साथ में ये भी पता होना चाहिए, अगर आपसे एग्जाम में पूछ ले कि वंदे मातरम कहाँ से लिया गया है तो आपका सही विकल्प होगा, सही आंसर होगा आनंद मठ। और या और जो ये आनंद मठ है ये बंगला भाषा का एक उपन्यास है। तो 23 का जो सी है एकदम यहाँ पर आपका सही ऑप्शन है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पे क्या पूछ रहा है, आपको बताना है कि कालीचरण किस उपन्यास का पात्र है। आपके विकल्प हैं, पहला यहाँ पर है दीर्घ तपा, दूसरा है जुलूस, तीसरा है मैला आंचल और चौथा है धरती धन्ना अपना। तो आपको यहाँ पे राइट ऑप्शन को चूज करना है। तो क्या ए सही है, बी सही है, सी सही है या फिर डी सही है। तो दोस्तों बता दूं आपका जो सही ऑप्शन यहाँ पर है वो है 24 का सी, यानी मैला आंचल। तो कालीचरण जो है वो मैला आंचल उपन्यास का पात्र है। तो 24 का C is the right one. अच्छा फ्रेंड्स, अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले कि मैला आंचल किसकी रचना है तो क्या बताएंगे? तो आपको बता दूं जो मैला आंचल है ये फणीश्वर नाथ रेणु जी की रचना है। किसकी रचना है? फणीश्वर नाथ रेणु। मैला आंचल फणीश्वर नाथ रेणु। 24 का जो सी है एकदम सही यहाँ पर है। चलते हैं अंतिम क्वेश्चन पे। तो अंतिम क्वेश्चन यहाँ पर है, आपको बताना है कि आवारा मसीहा किस विधा की रचना है। आपके विकल्प इस प्रकार है, पहला ऑप्शन यहाँ पर है उपन्यास, दूसरा है कहानी, तीसरा है जीवनी, चौथा है आत्मचरित। तो बताइए यहाँ पर राइट ऑप्शन क्या है? ए सही है, बी सही है, सी सही है या फिर डी सही है। और I hope कि अब तक आपने सही विकल्प को गेस कर लिया होगा। तो आपको बता दूं कि जो आपका 25 का सी है यानी जीवनी यहाँ पर एकदम सही है। तो 25 का C is the right one. देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कुछ बता दूं आपको इसके बारे में। देखिए आवारा मसीहा विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित प्रसिद्ध बंगला लेखक शरद चंद्र चट्टोपाध्याय की जीवनी है। फिर से बता दे रहा हूं आपको यहाँ पर कि आवारा मसीहा विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित प्रसिद्ध बंगला लेखक शरद चंद्र चट्टोपाध्याय की जीवनी है। इसीलिए आपका जो आवारा मसीहा है वो आपकी जीवनी में आता है। तो 25 का C is the right one. तो फ्रेंड्स ये 25 क्वेश्चन थे और I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। So friends thank you so much.